मुझफर नगर में आज फिर पुलिस और बदमाशों के बीच मुट भेड़ हो गई जिसमें 25 अजार का इनामी बदमाश कयूम गोली लगने से घायल हो गया जिसे इलाज के लिए जिलाची किसाले बेजा गया गयल बदमाश कयूम के पास से एक बाईक और एक तमंचा बरामत किया गया है कयूम नाम की इस बदमाश के खिलाफ विबिन थाना चेतरों में एक दरजन से ज्यादा अपरातिक मामने दर्ज है दरसल पुलिस और बदमाशों के बीच आनईमंडी कोतवाली छेतर के जॉली रोट पर मुटबेड़ हो गई जिसमें 25,000 के इनामी बदमाश कयूम को गोली लगी है घायल बदमाश को इलाज के लिए जिलाची किसाले बिजवा दिया गया है घायल बदमाश के पास से एक बाइक तमंचो और कार्थूज भी बरामत किये गए है गौर तलब है कि कयूम नाम के इस बदमाश के खिलाफ एक दर्जन से ज़्यादा आपरादिक मुगदमे विभिन थानों में दर्ज है कयूम नाम के इस बदमाश इतना शातिर है कि यह पिछले कुछ दिनों पहले खतोली कोतवाली छेतर में पुलिस पार्टी पर फाइरिंग कर फरार हो गया था जिसकी तलाश में मुझफ़र नगर पुलिस लगी हुई थी आज चेकिंग के दोरा नई मंडी कोतवाली छेतर के जॉली रोड पर बाइक पर सवार होकर जब कयूम जा रहा था तो पुलिस ने इसे रोकने का प्रयास किया तो बाइक सवार बदमाश ने पुलिस पार्टी पर फाइरिंग शुरू कर दी जिसमें कयूम नाम का 25 जार का इरामी बदमाश गौली लगने से घायल हुआ है महीं इस मामले में एस्पी सिटी ओंविर सिंग ने जानकारी देते हैं बताया की आज धन तेरस का तेवार था जिसके कारान चारो तरफ चेकिंग चल लही थी तो कुकड़ा चौराय पे भी मंडी पुलिस चेकिंग कर रही थी तो एक सस्पेक्टिड मोटर साइकल कु रोगा जिस पे दो लोग थे उन्होंने अपनी मोटर साइकल नहीं रोकी भगा दिया पुलिस ने भी उनके पीछे मोटर साइकल लेगाई आगे चलके क्योंकि सेट पे भी सुचना कर दी थी घेरा बंदी करी उन्हें ललकारा लेकिन उसके बाद भी नहीं रुके पुलिस पाइटी पे फाइरिंग करते हुए भागे आत्मरक्षा में पुलिस ने भी अपना फ जो अभी तक इसकी क्रिमनल हिस्टी निकलिए करीब 12-13 मकडमें इसके उपर थे एक सस्पेक्टिड मोटर साइकल है जिसे इसके द्वारा किसी घटना में लूट ना बताया गया है बाकी तजदीक किया जा रहा है चिस तरह का प्रादी इस यह लुटे रहा हर तरह के अपर इसके पास से काफी मिले हैं और एक सस्पेक्टिड मोटर साइकल है जिसे इसके द्वारा बताया गया है कि किसी लूट की घटना में है बाकी तजदीक किया जा रहा है